आपको अगर थोड़ी देर के लिए भी किसी कमरे में बंद कर दिया जाए तो आप परेशान हो जाएँगे। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि एक व्यक्ति को साठ सालों से एक machine में कैद रखा गया है। जी हाँ, साठ सालों से। दरअसल ऐसा करना मजबूरी है। machine उस व्यक्ति के लिए ज़िंदगी है। हम बात कर रहे हैं Paul Alexander की। जब वे छः साल के थे तब Paul Alexander को पोलियो हो गया था और जीवन भर के लिए लकवा मार गया था। आज वे पिचहत्तर साल के हैं और दुनिया के उन अंतिम लोगों में से एक है जो अभी भी लोहे के फेफड़ों का उपयोग कर रहे हैं। तब मेडिकल साइंस उतना डेवलप नहीं हो पाया था और इलाज के लिए iron lung की ज़रूरत पड़ती थी। आइए जानते हैं Paul Alexander की पूरी कहानी। 1946 में अमेरिका में जन्मे लेखक और लॉयर पॉल के बचपन के दिनों की बात है। उन्नीस सौ बावन में जब वे छः वर्ष के थे तब उन्हें पोलियो हो गया था और जुलाई की एक शाम टेक्सास के डैलास में वे अपने दोस्तों के साथ खेलने निकले। तब खेलते समय गलती से उनकी गर्दन में चोट लग गई। उस रात घर में ही सोए, लेकिन अगले दिन उन्हें डॉक्टर के पास ले जाया गया। पॉल के शरीर में दर्द बढ़ता जा रहा था। फैमिली डॉक्टर ने उन्हें अस्पताल ले जाने की सलाह दी। उन्होंने बता दिया था कि पॉल को पोलियो का अटैक आया है। अगले कुछ दिनों में उनकी स्थिति और बिगड़ने लगी। अब वे न चल पाते थे, न ठीक से खा सकते थे। अस्पताल में एक डॉक्टर ने पाया कि उन्हें फेफड़ों में जमाव हो रहा है और उन्हें सांस लेने में भी कठिनाई हो रही थी। उनका लकवाग्रस्त शरीर हिल भी नहीं सकता था। डॉक्टर ने आपातकालीन ट्रैकियोटोमी कर उनके लंग्स क्लियर किए। तीन दिन बाद जब पॉल की आँख खुली तो उन्होंने खुद को लोहे की machine के अंदर पाया। यह machine iron lung थी। तब उनकी मदद से ही लकवाग्रस्त मरीज सांस ले सकते थे। यह machine मरीज के फेफड़ों में ऑक्सीजन भरने का काम करती है। ये machine उस समय का सफल आविष्कार था। इसमें मरीज को करीब 20 साल तक रहना पड़ता था, जब तक वे पूरी तरह से वयस्क न हो जाए। पॉल के 20 वर्ष की उम्र हो जाने के बाद भी उनकी बीमारी में सुधार नहीं हुआ। वे अपनी गर्दन के नीचे का हिस्सा बिल्कुल नहीं हिला पा रहे थे। आज भी वे उसी machine में बंद हैं। उनके जिंदा रहने के लिए यह बहुत ज़रूरी है। पॉल ने बीमारी के आगे हार नहीं मानी। बहादुरी दिखाते हुए उन्होंने machine के अंदर ही सामान्य जीवन जीने की कोशिश की। उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करने की सोची। machine में रहते हुए उन्होंने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया। उन्होंने लॉ की डिग्री भी हासिल की और वे लॉयर भी बने। 21 साल की उम्र में वह ऐसे छात्र बने जिन्होंने क्लास नहीं जाते हुए भी डलास से ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की। यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा बार बार रिजेक्ट कर दिए जाने के बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और वे एक लॉयर भी बने। उन्होंने three minutes for a dog नाम की एक बुक लिखी, जो उनकी ही ऑटोबायोग्राफी थी। कीबोर्ड पर अपनी कहानी टाइप करने के लिए वो कभी प्लास्टिक की स्टिक को अपने मुंह में पकड़कर टाइपिंग करते थे और कभी अपने दोस्त और नर्स नॉर्मन ब्राउन की मदद लेते थे। इसे लिखने में उन्हें आठ साल से अधिक समय लग गया, लेकिन उन्होंने अपनी कहानी पूरी की। Paul Alexander अब दुनिया के इकलौते ऐसे शख्स बचे हैं जो लोहे की इस machine की मदद से जीवित हैं। आज पोलियो की वैक्सीन उपलब्ध है और भारत समेत कई देशों में इस बीमारी का लगभग सफाया हो चुका है, लेकिन पॉल ने जिस तरह पोलियो से लड़ते हुए संघर्ष किया वो सच में इंस्पायरिंग है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना नहीं भूलना। और ऐसी और अमेजिंग जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना। तो मिलते हैं आपसे ऐसी ही और जानकारियों के साथ। तो खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए, अपनी स्वीटी को इजाज़त दीजिए। बाय।